महिला अरक्षन बिल को लेकर कॉंगरेस सांसत राहुल गांदी ने केंदो की मोधी सरकार पर हमला करते हुए कहा है कि वो ध्यान भटकाने का काम करे है अगर सरकार को विध्यक को लागू करना है तो अभी करे इसके रिए पररी सिमन क्यों उन्होंने कहा कि महिला अरक्षन बिल आज से ही लागू किया जा सकता है मीडिया की सवल पर राहुल गांदी ने कहा अफसूस है कि 2010 में कौंगरस के महिला अरक्षन बिल में OBC कूटा नहीं था सरकार OBC को नहीं आदानी को पावर देना चाहती है राहुल गांदी ने कहा कि OBC सांसदों को मूर्ती बनाने वाली बात उन्हें बीचेपी सांसद से ही कही गई थी कॉंगरस दीदा ने कहा पहले तो पता नहीं चला कि ये विशेश सत्र क्यों बुलाया जा रहा है उसके बात पता चला कि महिला आरक्षन बिल को आज लागो किया जा सकता है उन्हों ने आगी कहा कि 33 प्रदीशे सीटे donated सबाव में महिलां को दीज जा सकती है मगर सरकार वो नहीं करना चाहती है सरकार ने बिल पास करा दिया है लेकिन अस्क्रियत यह है कि यह लागों दस दन बाद होगा और यह नहीं मालुम की होगा या फिर नहीं होगा आरक्षर में OBC के लिए मांग करते हुए राहुल गादे ने कहा प्रधानमत्री कहते हैं कि वो OBC के लिए बहुत काम करें हैं तो नफे में से सिर्फ तीन लोग OBC समुदाय से क्यों हैं? OBC हिंदूस्तान की बजट को सिर्फ 5% कंट्रोल कर रहा है नफे में से सर्फ तीन OBC सचीफ क्यों है तमाम बड़ी कबरों पर हम आपको लड़ातार अपडेट देते रहेंगे लेकिन तब तक खिली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें